Welcome to Almas Jacob live. मैं हूं almas jacob और आप देख रहे हैं What They Don't Tell You About W W E Illuminati exposed. Illuminati ने इस रेसलिंग बिजनेस को पूरी दुनिया में मीडिया के थ्रू मशहूर करवाया और इसका क्या मकसद था, आ, क्या ये अपने मकसद में कामयाब हुए? इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसी बातें शेयर करूंगा जिनका शायद आपको इल्म नहीं था। दो हज़ार में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी World Wide Fund for Nature ने डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी कि वर्ल्ड रेसलिंग फेडरेशन के ऊपर केस कर दिया यू के में कि इन्होंने हमारा नाम जानबूझ के रखा हुआ है क्योंकि पूरी दुनिया से लोग हमें फंड करते हैं, नेचर के लिए फंड करते हैं और ये अपने बिजनेस के लिए उनसे पैसे जो है इन्वेस्ट करवा रहे हैं ताकि वो लोग नेचर के लिए फंड ना करें बल्कि जो इनके जुए के अंदर है ना वो इन्वेस्ट करें। ये केस पूरे दो साल चलता रहा। फिर दो हज़ार दो में यू के की ही कोर्ट के अंदर W W F World Wrestling Federation ने इसका नाम, अपना नाम जो है वर्ल्ड रेसलिंग एंटरटेनमेंट में यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई में चेंज कर दिया था। अब जो रेसलिंग आप डब्ल्यू डब्ल्यू ई के ऊपर देखते हैं, ज़रा इसका बैकग्राउंड चेक कर लेते हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू ई में जो रेसलिंग होती है ये दो रेसलिंग्स का मिक्सचर है, जिसे ग्रीको रोमन रेसलिंग कहते हैं जो कि कबड्डी भी है, और दूसरे नंबर पे आती है फ्री स्टाइल। ये दोनों का मिक्सचर करके तो इन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू ई में जो है ये सारा कुछ दिखाते हैं। ग्रीको रोमन रेसलिंग का जो बैकग्राउंड है वो ग्रीस और रोम से जाके मिलता है और ये रेसलिंग हर ओलंपिक्स के अंदर रखी जाती है, यानी कि ये गेम भी उस मज़हब की प्रमोशन की एक गेम है जो कि ओलंपियंस गेम जो सी हैं उनके अंदर से एक गेम है। ग्रीक यानी यूनानी और रोम रोमन यानी कि जो रोमी लोग हैं, ये दोनों कौमें बुत परस्त कौमें हैं और इनका कल्चर सारा का सारा बुत परस्ती है, ठीक है। और इल्यूमिनाटी का मकसद आपको खुदा की तालीम से दूर कर देना है ताकि आप खुदा को पहचाने ही ना, आप खुदा के पास ना जाएं बल्कि आप उसके साथ, शैतान के साथ हेल में जाएं। और वो इस काम में बहुत कामयाब नज़र आ रहा है क्योंकि जो कुछ वो आपको समझाना, जो कुछ आपको वो दिखाना चाहता है वो आप देख रहे हैं और आप उससे बड़े लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं। हालांकि हम लोग हकीकत नहीं जानते कि ये हो क्या रहा है। इंसान की नेचर है और शैतान ने इसको स्टडी किया हुआ है कि इंसान जो चीज़ बार बार देखता है वही वो चीज़ कॉपी करता है। उसकी नेचर के अंदर उस ये चीज़ शामिल है इंसान के अंदर कि जो कुछ वो बार बार देखता है उसको वो हकीकत समझता है, सच समझता है, उसको एडमायर करता है, उससे खुश होता है। डब्ल्यू डब्ल्यू ई में दिखाए जाने वाले स्टंट्स जो हैं वो उनको लेकर नौजवान नस्ल इतनी सीरियस है कि वो इन स्टंट्स को घर पर करने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं और कई नौजवानों ने अपनी जानें ये स्टंट्स करके खो दी हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू ई वायलेंस यानी जुल्म और तशद्दुद को प्रमोट कर रही है, जबकि खुदा के कलाम में लिखा है Do not envy a man of violence and do not choose any of his ways, यानी कि जालिम आदमी से मुतासिर ना होना, ना ही उसकी किसी राह पर चलना, क्योंकि खुदा को जुल्म और तशद्दुद पसंद नहीं है। इसी तरह खुदा के कलाम में लिखा है, the earth was corrupt in the sight of God and the earth was filled with violence, यानी कि ज़मीन पर जुल्म और तशद्दुद बढ़ जाने के बायस ज़मीन खुदा की नज़र में करप्ट हो गई थी। और ये वाकया है जब खुदा ने पूरी दुनिया को पानी से तबाह और बर्बाद कर दिया। और ये मैं नूह के दौर की बात कर रहा हूँ, जब खुदा ने तूफान से, पानी से ज़मीन को नेस्त व नाबूद कर दिया था। आज फिर दोस्तों वही हो रहा है जैसा कि नूह के दौर में हुआ था। ये यीशु मसीह के अल्फाज हैं। यीशु मसीह ने कहा जैसा नूह के दिनों में हुआ वैसा ही इब्ने आदम के यानी कि यीशु मसीह के रिटर्न पे दोबारा वैसा ही होगा। ज़मीन पर जुल्म और तशद्दुद बढ़ गया है और टीवी मीडिया के ज़रिए लोगों के जहनों को मैला कर दिया गया है। अब प्रूफ के तौर पर कुछ पिक्चर्स मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और इनके पीछे फैक्ट्स क्या हैं और इन साइंस का मतलब क्या है मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। जैसे आप ये पिक्चर देख रहे हैं, ये हल्क होगन की पिक्चर है। ये इसके साथ इसके दो साथी हैं। ये तीन टैग टीम इसने बनाई थी तीन बंदों की, जो कि मैंने आपको पहले भी बताया इंसान का नंबर छः है और ये तीन है, यानी कि ये छः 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 बना रहे हैं। और इनकी शर्ट के ऊपर लिखा हुआ है एन डब्ल्यू ओ। ये इनका जो मोटो है न्यू वर्ल्ड ऑर्डर। ये नाइनटीन नाइंटी सिक्स में ये लोग सारे शो कर रहे थे। अभी तो कुछ बहुत ज़्यादा एडवांस साइंस जो से इन्होंने देना शुरू कर दिए हैं, पहले इतने ज़्यादा नहीं थे, छुपे हुए थे। अब जैसे इन्होंने एन डब्ल्यू ओ को बड़ा करके रखा हुआ है और छोटा छोटा लिखा हुआ है इन्होंने न्यू वर्ल्ड ऑर्डर। तो ये लोग बहुत मशहूर हुए सिर्फ न्यू वर्ल्ड ऑर्डर को प्रमोट करने के लिए, और होगन को लोग जानते हैं ये इस टीम का लीडर था और ये बहुत मशहूर हुआ है। फिर आप ये देख सकते हैं न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की इसने शर्ट पहनी हुई है और इसके हाथ के ऊपर आप देख सकते हैं कि इसने हैंड साइन बनाया हुआ है डेवल हॉर्न्स के, यानी कि शैतान के सींग इसने बनाए हुए हैं। फिर आप ये पिक्चर देख सकते हैं, इसमें काफ़ी सारे रेसलर्स हैं और इन सब रेसलर्स ने अपने हाथों से डेवल हॉर्न्स बनाए हुए हैं, यानी कि शैतान के सींग बनाए हुए हैं। फिर ये वाली पिक्चर आप देखें, इसके अंदर डब्ल्यू डब्ल्यू ई जो लिखा हुआ है, इसके नीचे पिरामिड बना हुआ है और पिरामिड के ऊपर इन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू ई को खड़ा किया हुआ है। फिर ये जॉन सीना, जॉन सीना बहुत हिट हुआ हुआ है आजकल, टॉप पे है इस इंडस्ट्री के, सिर्फ इस वजह से क्योंकि ये अपने हाथ से छः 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 बनाता है, अपने दोनों हाथों से ट्रिपल सिक्स बनाता है। फिर इसकी शर्ट के ऊपर जो बना हुआ है वो बैफोमेट का साइन है और जो कि इसके इल्यूमिनाटी होने का सबूत है। फिर आप रेसलमेनिया की ये वाली पिक्चर देख लें तो सब कुछ साफ नज़र आ रहा है कि उन्होंने पिरामिड बनाया हुआ है और कैप स्टोन भी उसके ऊपर बनाया हुआ है।
मिस्टर मैकमैहन, ये जो है ये बंदा, इसके बारे में लोग कहते हैं कि ये प्योर डेविल है, यानी कि ये बंदा बहुत करप्ट आदमी है और इस शख्स ने इसको होल्ड किया हुआ है डब्ल्यू डब्ल्यू ई को। उल्टे सीधे ये टास्क देता है और इसके बारे में बड़े स्कैंडल मशहूर हैं, जैसे ये अपने रेसलर्स को स्टीरॉइड्स देता है, ठीक है, फिर उनको सेक्सुअल इनकी लाइफ ख़राब करता है, फिर और बहुत इसने काम किए हुए हैं, इसके ख़िलाफ़ बहुत सारे स्कैंडल्स हैं। रेसलमेनिया में आप देख लें, हल्क होगन भी अपने हाथ से छः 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 बना रहा है और न्यूमरोलॉजी के अंदर एक्स जो है इसका नंबर भी छः आता है, ठीक है, और ये तीन एक्स इन्होंने रखे हुए हैं सामने, जिसका मतलब सिक्स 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 है। फिर आप ये देख सकते हैं D generation, D generation X, ये भी एक बहुत मशहूर हुई थी टैग टीम, तो जिसका जो लीडर था ये ट्रिपल एच था। आप देख सकते हैं इसके अंदर भी एक्स इन्होंने यूज़ किया और इनके हाथों में आप देख सकते हैं ट्रिपल एच ने सींग बनाए हुए शैतान के। फिर ये आप देख सकते हैं इसके अंदर भी एक्स एक्स यूज़ किया गया है। अब हल्क होगन कब नौ सौ निन्यानवे साल का हुआ मुझे नहीं पता, लेकिन ये उसकी बर्थडे मनाई गई तो उसके ऊपर तीन छः उल्टे जो हैं वो रखे गए हैं। फिर ये भी एक पुराना रेसलर है, इसकी जैकेट के ऊपर आप देख सकते हैं वही फीनिक्स बना हुआ है जिसके बारे में मैंने ओलंपिक्स वाली वीडियो में बताया है, दो सर वाला फीनिक्स इन्होंने यूज़ किया जो कि फ्री मेसन का साइन है। आप इसके हाथों को देखें, ये ट्रायंगल बना रहा है अपने हाथों से और इसने मतलब फ्री मेसोनिक साइंस जो से हैं आपको नज़र आएंगे। अब जैसे ये साइन है, अब डेविल हॉर्न्स का इसने बनाया हुआ है, ये जॉन सीना है। फिर इधर जनरेशन एक्स जो है इसके अंदर भी इन्होंने बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं। फिर इधर भी इन्होंने बनाया हुआ है। अब ये बंदा जो है इसका नाम ब्रॉक लेसनर है। ब्रॉक लेसनर, अब देखें किस तरह ये माइंड प्रोग्रामिंग कर रहे हैं कि मैं तो डेविल हूँ, मैं फलां हूँ, मैं ढमका हूँ। इसकी शर्ट के ऊपर देख लें बैफोमेट बना हुआ है, लेकिन थोड़े डिफरेंट तरीके से बनाया गया, खोपड़ी बनाई गई है। और ये खुद को बीस्ट कहता है और बीस्ट जो है बाइबल में एंटी क्राइस्ट के बारे में लफ्ज़ जो है यूज़ किया गया है, बीस्ट। फिर इनकी जो बेल्ट है डब्ल्यू डब्ल्यू ई की, उसके अंदर भी आप देख सकते हैं दो डब्ल्यू जो है ये पैरामिड्स बना रहे हैं दो। फिर इनकी ये आप देखेंगे कि ये स्कल्स बहुत यूज़ करते हैं, इंसान का सर, खोपड़ी, जो कि डेथ को शो करता है दोस्तों। आ, यानी कि ये सारा कुछ जो है वो डेथ प्रोपोगंडा है, इंसान के लिए डेथ है ये। अंडरटेकर को आप देख लें, अंडरटेकर पोजेस्ड मैन बना हुआ है, यानी कि जैसे किसी बदरूहों के कब्जे में हो। लोग बड़ा देखते थे, मैं भी मैं भी देखता होता था, जब मैं बचपन में देखता था तो मैं भी बड़ा हैरान होता था, ओ इसके अंदर कोई जादुई पावर्स है, ये सब ड्रामा बकवास है, अगर है भी है तो ये सेटनिज्म है, सारा का सारा शैतानियत है। फिर ये खोपड़ियाँ आपको नज़र आ रही होंगी सारी। अंडरटेकर के काम देखें कैसे ज़ुबान बाहर निकाल रहा है और आंखें ऊपर की हुई हैं इसने, डेविल बना हुआ पूरा। फिर स्टीव ऑस्टन है, इसके आप शर्ट के ऊपर देख सकते हैं स्कल एंड बोन्स, जो कि एक सीक्रेट सोसाइटी है, इन्हीं की है, इल्यूमिनाटी वालों की, उसका इसने लोगो रखा हुआ है। फिर खुदा के कलाम में जो यूहन्ना की इंजील उसका तीसरा बाब जो सोलह आयत है उसमें लिखा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि थ्री सिक्सटीन के मुताबिक I have come to die so you can live, ठीक है। लेकिन ऑस्टिन क्या कहता है, ऑस्टिन ने उसी की मौकरी की है, यानी कि उसके खिलाफ बात कर रहा है और ये वही वर्स यूज कर रहा है और ये कह रहा है I just whipped your ass, ठीक है, you are so dead, यानी कि शैतान जो है वो आपको मार देना चाहता है लेकिन खुदा आपको जिंदगी देना चाहता है। अब ये असेंशन टीम आई हुई है। असेंशन का मतलब है उठाए जाना, ठीक है, rise up, to rise up. तो ये पिरामिड यूज कर रहे हैं, वन आई उसके अंदर इजिप्शियन आई यूज कर रहे हैं और ये लोग आजकल छाए हुए हैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर। और इनकी आप देख सकते हैं पिक्चर्स जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जिसमें इसमें मायान वाले इन्होंने ट्रायंगल सॉरी पिरामिड्स यूज़ किए हुए हैं और इस तरह के साइंस ये दिखा रहा है। और इल्यूमिनाटी का जो पिरामिड है और उसकी वन आई भी ये शो करते हैं। अब ये भी एक रेसलर है, मुझे नहीं पता इसका नाम क्या है, ये भी चैंपियन है आजकल और इसने भी अपने हाथों से डेवल हॉर्न्स बनाए हुए हैं। जॉन सीना अपने ट्रिपल सिक्स के बारे में मशहूर है। रॉ रॉ जो है डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर आजकल जब ये स्टार्ट होता है तो रॉ का जो ए है उसके अंदर प्रॉपर वन आई दिखाई जाती है और पिरामिड दिखाया जाता है इल्यूमिनाटी का। जो कोई भी है देख, आप देखेंगे कि ज़्यादातर लोग इसके अंदर ये डेवल हॉर्न वाला साइन जो है वो शो करते हैं। फिर ये मुझे किसी ने सेंड की थी पिक्चर, एक लेडी है ये, आ, मुझे इसका नाम नहीं पता, लेकिन ये जो है अनाउंसर है, ये उधर अनाउंस करती है नाम रेसलर्स के कि अब ये आ रहा है, ये आ रहा है। तो उसका जो नाम लेने वाली है इसकी पिक्चर अगर आप फेसबुक के ऊपर देखें तो ये प्रमोट कर रही है इल्यूमिनाटी को। इसके नेल पेंट के ऊपर आप देख सकते हैं कि कैसे इसने अपने नेल के ऊपर इल्यूमिनाटी का पिरामिड और उसके अंदर वन आई बनाई हुई है। तो दोस्तों यही है मेरी सारी रिसर्च इनके बारे में, क्योंकि मैं अब रेसलिंग बिल्कुल नहीं देखता, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। तो अगर मैंने कोई पॉइंट्स मिस कर दिए हैं तो आप ज़रूर मेरे साथ शेयर कीजिएगा और मैं फिर फॉलो अप इसकी वीडियो बना लूँगा। वो पॉइंट्स जो मैंने मिस कर दिए हैं वो आप मेरे साथ प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिए, कमेंट्स में कीजिए, या अगर आपके पास और कोई सबूत हैं, कोई तस्वीरें हैं, कुछ ऐसा है, आप मेरे साथ फेसबुक पर शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो थी हकीकत डब्ल्यू डब्ल्यू ई की।
अब आप इसको अपनी फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करें और ख़ास तौर से उन दोस्तों के साथ जो कि मेरी तरह पहले, जैसे मैं भी डब्ल्यू डब्ल्यू ई बहुत देखता था, बड़ा फ़ैन था मैं इन लोगों का, रॉक मुझे बहुत पसंद था और इसी तरह मुझे होगन बहुत पसंद था। तो मेरे दोस्तों, ये सब के सब जो से हैं आपको बुत परस्ती की तरफ लेके जा रहे हैं, उन कल्चर्स की तरफ लेके जा रहे हैं जो कल्चर आपका नहीं है, जो आपका खुदा आपको तालीम नहीं दे रहा। हम लोग तशद्दुद पसंद, जुल्म पसंद लोग नहीं हैं। हम लोग आ, सच्चाई को फैलाने वाले लोग हैं, हम मोहब्बत करने वाले लोग हैं। हम लोगों के अंदर तशद्दुद और ये वायलेंस नहीं आना चाहिए। और जो लोग तशद्दुद और जुल्म को पसंद करते हैं वो ये बात जान लें कि खुदा को तशद्दुद पसंद नहीं है, वो खुदा की बादशाहत में यानी कि हेवन में नहीं जाएंगे, वो दोज़ख में जाएंगे, वो जन्नत में नहीं जाएंगे। जिनके दिलों के अंदर वायलेंस है, जिनके दिलों के अंदर तशद्दुद पड़ा हुआ है, जिनके अंदर टेररिज्म है, वो खुदा की बादशाहत में हरगिज़ शामिल नहीं होंगे। और खुदा के लोगों, खुदा के लिए जागो और दूसरों को भी जगाओ और उनको बताओ कि हकीकत क्या है। अब मैं मिलूंगा आपको अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।